खर्च आपने किया है इसमें उससे कहीं ज़्यादा लाभ मिलेगा?
हाँ। हाँ चौगुनो लाभ मिले सब।
मिलेगा।
हाँ क्यों मिलेगा कि ना इसमें दवा लगी है ना इसमें कुछ नहीं है अकेला बीज बोया है वो रखनवाई है मेहनत है रखनवाई सब।
जी। अच्छा कितने दिनों की टोटल फसल है कितने महीने की है?
जिस सौ दिन के करीब है।
आज हम अपने किसान भाइयों को जो खबर दिखाना चाहते हो कहीं ना कहीं किसान हित से जुड़ी हुई है और जिस खेत में है उस खेत में बड़ी संख्या में ज्वार लगी हुई है और ज्वार का जो अभी हाल फिलहाल उत्पादन दिखाई दे रहा है वो ऐसा लग रहा है किसान ने जो उम्मीदें की हैं उस पर वह खरा उतर सकता है। तो इस ज्वार को कौन सी किस्म की ज्वार है, कब बोया था, इससे किसानों को क्या लाभ होगा, हमारे साथ जो दादा हैं उनसे जानकारी कर लेते हैं। दादा आपका क्या नाम है, कहाँ से है?
मान सिंह यादव। सियावनी खुर्द।
दादा कितने बीघा में और ये क्या लगा रखा है?
ये दस बीघा में है साहब ज्वार लगी जी।
जी ज्वार बोया है।
हाँ।
ज्वार है जी।
जो जो नहीं क्या जो ज्वार
ठीक है, ज्वार की फसल है, दस बीघा में लगा रखी है। तो क्या सोच के लगाई थी आप? आजकल ये चीज़ें वैसे तो बंद हो चुकी हैं, लोग मूंगफली और तो मूंग की तरफ ज़्यादा जाते हैं।
अब यही सोच के लगाई थी कि सब फसलें मर रही जा तो बचाई जा, जा तो उपाय कहाँ जात उन्हें खाया।
अच्छा, यानी पानी की वजह से।
हाँ पानी की वजह से पानी सब फसलें नष्ट हो गई हमारे तो सब।
जी।
मूंग उड़द तिली सब नष्ट हो गई।
जी।
अब अकेली यही ज्वार बची ऐसी कि इनमें पानी भी भरो तो कोई नुकसान नहीं हुआ।
अच्छा, आपने ये सोच के किया कि अगर प्रकृति का जो नुकसान करती है हमेशा तो उससे जल भराव अगर हो जाता है तो कहीं ना कहीं फसल बचेगी, यानी धान की तरह ये फसल आपका साथ देगी।
हाँ। हाँ। हाँ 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 बिल्कुल दे।
देगी। अच्छा, तो कब बोया था और कितना बीज लगा था दस बीघा में?
हमने भाई बीजा इसमें दस बीघा में पंद्रह किलो बीज लगो, डेढ़ किलो को बीजा लगा, पंद्रह किलो बीज लगो और हमने आठ दिन में बई दी साहब।
अच्छा, ठीक। जून में, बाईस जून के बाद।
हाँ हाँ।
ठीक है।
पहली तारीख के पहले में गई थी,
जी।
पंद्रह दिन की आध्या लगती, उन्हें आठ दिन के भीतर हो गई, बोनी हो गई।
जी जी जी। जी, तो क्या बीज जा खुद का था या कहीं से लाए थे?
नहीं नहीं बाहर से ले आए थे साहब, ये संकर बीज है।
कौन सा बीज है बता सकते हैं? शंकर बीज है ज्वार का।
हम्म।
अच्छा, तो क्या उत्पादन बताया गया था आपको?
ये बताइए थी कि हर बीघा में छः कुंटल से कम नहीं होगी।
अब आपको क्या उम्मीद है?
अब जैसे पानी बरस को होता है नुकसान होगा तो चार हुज्जे या पाँच हुज्जे की हुज्जे।
अच्छा, यानी जो खर्च आपने किया है इसमें उससे कहीं ज़्यादा लाभ मिलेगा?
हाँ। हाँ चौगुनो लाभ मिले सब।
मिलेगा।
हाँ क्यों मिलेगा कि ना इसमें दवा लगी है ना इसमें कुछ नहीं है, अकेला बीज बोया है वो रखनवाई है, मेहनत है रखनवाई सब।
जी। अच्छा, कितने दिनों की टोटल फसल है, कितने महीने की है?
जिस सौ दिन के करीब है।
सौ दिन, यानी कि लगभग तीन साढ़े साढ़े तीन चार महीने के लगभग।
हाँ हाँ चार महीना पूरे हो जाते तो कटवे पे चार महीना हो जाए।
अच्छा।
अच्छा, तो इसको लगाने के बाद इसकी देखभाल, पानी का इंतज़ाम क्या है?
पानी के हमारा ट्यूबवेल लगू साहब।
ये तो कब देना पड़ता है पानी?
जैसे अब एक महीना पानी नहीं बहसू तो हमने बोई इसका एक महीना पानी नहीं बहसू, हमने अपनी मोटर से चला के पाइपन द्वारा पानी दे दो तू।
जी। जी, यानी इस पूरी फसल में कितनी बार पानी लगता है?
अब एक ही बजे दो साहब, फिर तो जो बैसन लगो तो फिर नहीं दो।
अच्छा अच्छा, गिरता रहा तो होता रहा।
हाँ फिर फिर, फिर
अच्छा, और कीटनाशक की बात की जाए तो क्या कोई रोग लगता है इस फसलों में?
हाँ इल्ली लगती है साहब।
तो उसका क्या बचाव है?
अब बचाओ का जो मशीनें नहीं है ऐसी के इतने ऊपर से छिड़काव हो जाए।
जी, फिर?
अब जो ये है कि जब बे तो छोटे ही में दवाई डाल दें।
अच्छा जी, मतलब जो किसान इसको बोएगा शुरुआत में इसकी दवाई डालते चले वो बीज के साथ।
हाँ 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 बीज के साथ पहले तो बीज ही में मिलाएं और फिर जहाँ से भाई कितनी हो जाए फिर किंचा किंचाव कह दें साहब।
जी, तो उसका लाभ मिलेगा उसे?
हाँ उस फिर इल्ली, इल्ली नहीं लगेगी।
अच्छा, यानी जो वो कहलाता है बीज शोधन, वो करके अगर करता है तो कहीं ना कहीं रोग नहीं लगेगा।
हाँ हाँ फिर हाँ फिर फिर रोग को सवाल ही नहीं है साहब।
बहुत बढ़िया। तो आप मानते हैं कि ये फसल अन्य खरीफ की फसलों की अपेक्षा ठीक है,
लाख गुनी।
फ़ायदेमंद है?
हाँ
और कुछ कहना चाहेंगे किसानों से?
किसानों से हम यही कहना चाहोगे भैया ज्वार जो जई भैया सब जने चौमासे की फसल में सब में रोग लगने लगे साहब।
जी।
मूंगफली में हम दो एकड़ में दो एकड़ में करीब दस हज़ार की दवाई डाल चुके हम और पानी वैसो जो लास्ट को भागी मरेगी।
जी। जी। जी, बहुत बढ़िया। ये ये बताइए, लेकिन नुकसान नहीं हुआ इसमें?
इसमें कुछ नहीं, पानी भरो आठ दिन तक आप इतने निकले रास्ता में गिला है अबे ये खेत घूंटन भैया साहब।
जी है, ठीक ठीक। तो जैसा कि आप लोगों ने सुना कि किसानों के लिए ज्वार की फसल खरीफ के मौसम में कहीं ना कहीं लाभदायक हो सकती है, और दादा कह रहे हैं कि बहुत अच्छी है जलभराव वाले खेतों के लिए, और किसी भी तरह के प्राकृतिक नुकसान से अगर बचना है खरीफ की फसल में तो ज्वार की फसल बो सकते हैं, उत्पादन भी अच्छा है।
बहुत अच्छी है। हाँ
इसी तरह की खबरों के लिए बने रहें हमारे साथ।
बहुत बेस्ट।
तो किसान मित्रों, ये था आज का Krishi Pitaara. हमें उम्मीद है कि ये कार्यक्रम आपको काफी पसंद आया होगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर भी करें। किसान मित्रों, आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।